Subscribe कीजिए Technical Guruji चैनल को और बेल आइकन को दबाइए latest technology videos सबसे पहले देखने के लिए।
Namaskaar Dosto, मैं गौरव आपका बहुत बहुत स्वागत करता हूं Tech Talks की गुरफिश एपिसोड में और लेके आया हूं आपके लिए बहुत ही कमाल की Tech News. चलिए शुरू करते हैं। दोस्तों यहाँ पे सबसे पहले मेरी तरफ से आप सभी को एक बार वापस से a very very happy new year 2021। दोस्तों I hope कि हम सभी कमाल कर दें इस साल और मतलब जो है वो हर साल की तरह तरक्की जो हम करते हैं वो इस साल और आगे बढ़ती रहे। यहाँ पर दोस्तों बात करते हैं पहले जल्दी से पुराने पोल की, जहाँ पे सवाल ये था कि आपके फ़ोन की जो चार्जिंग स्पीड है वो कितनी है। तो दोस्तों आप इस बोला है मेजॉरिटी ने कि आपके फ़ोन में दोस्तों है 15 से 30 वॉट के बीच वाली चार्जिंग, जो कि दोस्तों है चांसेस की होगी 18 वॉट की। उसके अलावा काफ़ी लोग बोलते हैं कि आपके फ़ोन में है यहाँ पे 15 वॉट से नीचे वाला चार्जिंग सोल्यूशन, और फिर दोस्तों कुछ कुछ लोग जो है जा रहे हैं ऊपर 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 100 वॉट के भी ऊपर। इतना तो मेरे फ़ोन में भी नहीं है यार। यहाँ दोस्तों बात करते हैं अगर आज के पोल की, तो सवाल ये है कि India में PS5 जो भी आ रहा है, क्या आप इसके लिए एक्साइटेड हैं? कि आपको लगता है कि यार ये कमाल धमाल मचाएगा और क्या आप भी लेना चाहेंगे क्या? मुझे बताना जरूर क्या है आपका जवाब, सीधा पोल सेक्शन में जाते हुए नीचे कमेंट करते हुए और हमेशा हर बात की तरह पूरी ताकत के साथ में बस दबा डालिए सीधा लाइक बटन को। यहाँ पर दोस्तों बात करते हैं पहले अपडेट को लेकर निकल के आता है मीडियाटेक और जियो की तरफ से, और यहाँ पर दोस्तों भैया ये करने वाले हैं host free fire gaming masters tournament. तो मतलब अभी पबजी तो रहा नहीं, तो पबजी के अलावा दोस्तों सीओडी के टूर्नामेंट्स चल रहे हैं, फ्री फायर के टूर्नामेंट्स चल रहे हैं। अब मैं बस वेट कर रहा हूँ कि India में पबजी मोबाइल कब आता है वापस, और उसके बाद में थोड़े से पबजी वाले टूर्नामेंट्स आए, because अब एनीवेज जो भी है आप जानते हैं क्या है मन की बातें। यहाँ पर दोस्तों अगला अपडेट निकल के आता है रेडमी की तरफ से, और बात दोस्तों हो रही है रेडमी की तरफ से आने वाले के फोर्टी प्रो की, जो कि बन सकता है सबसे कम कीमत पे आने वाला स्नैपड्रैगन ट्रिपल एट वाला फ़ोन। तो यहाँ पे दोस्तों कुछ कुछ डिटेल्स उसी के बारे में निकल के आ रही है कि यार फ़ोन लगता है कि बहुत जल्दी आ सकता है, और ऐसे में दोस्तों ये काफ़ी मतलब एक अफोर्डेबल रेंज का फ़ोन होगा फ्लैगशिप परफॉर्मेंस के साथ में, और फिर इसी फ़ोन की एक रीब्रांडिंग होगी पोको ब्रांड में भी। Let's see आगे क्या होती है पूरी कहानी। अगला दोस्तों अपडेट निकल के आता है यहाँ पे एक्सिनोस 2100 प्रोसेसर को लेके, और यहाँ पर दोस्तों रिपोर्ट्स के हिसाब से जो एस ट्वेंटी वन दोस्तों सीरीज में एक्सिनोस वाला वेरिएंट होगा वो अपने पिछले वेरिएंट से करीब 25 से 35% ज़्यादा बेहतर बैटरी लेके आएगा। तो यार ये एक दोस्तों बहुत अच्छी बात है, मतलब बैटरी लाइफ अगर हमको और बेहतरीन सी मिले तो मजा आएगा। बाकी अगर इस बार देखते हैं कि स्नैपड्रैगन ट्रिपल एट और एक्सिनोस 2100 में से ज़्यादा आगे कौन सा निकल जाता है। यहाँ पर दोस्तों अगला अपडेट निकल के आता है टेंसेंट गेम्स की तरफ से। भैया ऐसे में हुआवे का दोस्तों जो ऐप स्टोर है, जो हुआवे ऐप गैलरी है, वहां से निकाल दिया है दोस्तों, यहाँ पे मतलब निकलने वाला है, और ये सारा हो रहा है रेवेन्यू डिस्प्यूट्स के चलते। मतलब हुआवे को चाहिए था 50% रेवेन्यू और टेंसेंट वाले बोलते हैं ऐसे कैसे, तो मतलब भैया दोनों में दोस्तों हो गई बातें। तो बेसिकली टेंसेंट का मतलब पबजी वबजी जो भी दोस्तों टेंसेंट के गेम्स हैं वो हुआवे ऐप गैलरी से निकालने की बातें चल रही हैं। अगला दोस्तों अपडेट निकल के आता है मी ए थ्री के एंड्रॉइड इलेवन अपडेट को लेके, बहुत लोगों के दोस्तों, हज़ारों की संख्या में लोगों के जो फ़ोन्स हैं वो ब्रिक हो गए। मतलब मुझे इतनी सारी ईमेल्स आ गई हैं दोस्तों, चारों तरफ मामला फैल रहा है कि ये जो अपडेट पुश किया इसमें क्या बग था, पता नहीं क्या भैया पूरा सीन था। तो अभी के लिए इस अपडेट को रोक दिया गया है Xiaomi की तरफ से। मतलब Mi A3 इतना अच्छा वाला फ़ोन था और अपडेट से मतलब एक काम सौंपा था, उस काम की पूरी माचिस जला के छोड़ दी यार, मतलब क्या ही बताएं। यहाँ पर दोस्तों अगला अपडेट निकल के आता है क्वालकॉम की तरफ से, और बात दोस्तों हो रही है क्वालकॉम स्नैपड्रैगन ट्रिपल एट प्लस को लेके। और यहाँ पर दोस्तों ये 2021 के सेकंड हाफ में लेके आने वाला है क्वालकॉम। जैसे हमने देखा कि 865 और 865 प्लस, तो यहाँ पर दोस्तों भी होने वाला है ट्रिपल एट और उसके बाद में ट्रिपल एट प्लस। देखते हैं कि ये आखिर हमको कौन से कौन से फोन से मिलता है। ऐसे लगता है आर ओ जी फोन 4 वगैरह में आ सकता है। अगला दोस्तों अपडेट निकल के आता है Poco F2 को लेके। कंपनी दोस्तों इसके बारे में भैया एक बार दोबारा से टीजर लेके आई है। Poco F2 का जिक्र एक बार दोबारा से हुआ है शुरू, बैक फ्रॉम द डेड. और यहाँ पर दोस्तों लगता है कि ये बहुत जल्दी लॉन्च होने वाला है और ये होगा एक थोड़ा सा मिड रेंज टाइप का फोन, स्नैपड्रैगन सेवन थर्टी टू जी और वन ट्वेंटी हर्ट्ज एमोलेड डिस्प्ले वगैरह के साथ है। मतलब पता नहीं है सही भी है कि नहीं ये बात है, लेकिन इतना दोस्तों मान लीजिए कि F2 आने वाला है। अब देखते हैं आखिर कब और किस कीमत पे आता है। अगला दोस्तों अपडेट निकल के आता है इंडिगो की तरफ से। और ऐसे में भैया इंडिगो ने दोस्तों क्लेम किया है कि उनके सर्वर्स को हैक किया गया था दिसंबर में, और ये दोस्तों बोलते हैं कि जो इंटरनल डॉक्यूमेंट्स हैं वो, आ, पब्लिक प्लेटफॉर्म्स पे शायद अपलोड किए जा सकते हैं। मतलब भैया ऐसे में इंडिगो का हैक हो गया था पूरा सीन दिसंबर में, अब इंडिगो ने बता दिया कि भैया ऐसा हो गया है और इसके ऊपर अभी इन्वेस्टिगेशन चल रही है। आपका कोई अकाउंट अकाउंट तो हैक नहीं हुआ ना कभी? भगवान करे हो भी नहीं। पासवर्ड लगाना एकदम मुश्किल, सब उसमें कॉम्बिनेशन जोड़ देना अपने। अगला दोस्तों अपडेट निकल के आता है यहाँ पे अमेजॉन बेसिक्स के फायर टीवी एडिशन को लेके, और यहाँ पर दोस्तों लॉन्च कर दिया है अपना नया टीवी लाइनअप अमेजॉन की तरफ से दोस्तों आ गया ये अमेजॉन बेसिक्स ब्रांड के चलते। और यहाँ पर दोस्तों दो टीवी हैं जो कि हैं फोर के टीवी, जो दोस्तों पचास इंच वाला है उसकी कीमत है twenty nine thousand triple nine, और फिर दोस्तों है एक फिफ्टी फाइव इंचेस का थर्टी फोर ट्रिपल नाइन में। तो यार ये एक बहुत इंटरेस्टिंग सी बात है, और ऐसे में दोस्तों बिल्कुल एक हेड ऑन कॉम्पिटिशन हो गया है बाकी ब्रांड जो हैं इस प्राइस रेंज में जो ऑपरेट करते हैं। तो अमेजॉन बेसिक्स की तरफ से अभी अमेजॉन के नए भैया अभी फायर टीवी आ गए हैं, प्रॉपर टीवी आ गया है। क्या आप इसके लिए इंटरेस्टेड हैं क्या? मुझे नीचे कमेंट करके जरूर बताना। अगला दोस्तों अपडेट निकल के आता है यहाँ पे PS5 की India Launch को लेकर दोस्तों डेट निकल के आ गई है सामने भैया, बहुत ही शानदार, जो कि है 2 फरवरी। ऑल्दो थोड़ा सा आते आते देरी होगी, लेकिन दोस्तों यहाँ पे 2 फरवरी को India में आने वाला है PS5, और यहाँ पे इसकी जो प्री ऑर्डर्स हैं वो शुरू होने वाले हैं 12 जनवरी से। तो अगर आप जो है वो मतलब एक्साइटमेंट इंटू 100 लेके बैठे हैं अपने अंदर, अगर आप काबू कर नहीं पा रहे हैं तो बस थोड़ा सा काबू कर लो, सीधा प्री ऑर्डर कर देना और उसके बाद में PS5 खेलना शुरू कर देना। अगला दोस्तों अपडेट निकल के आता है यहाँ पे जियो की तरफ से, और बात दोस्तों चल रही है जियो के 5G फोन को लेके, और यहाँ पर दोस्तों रिपोर्ट्स के हिसाब से बहुत ज्यादा डेवलपमेंट्स हो चुके हैं और हमको एक नया जियो फोन बहुत बहुत जल्दी देखने को मिल सकता है। अब यहाँ पर दोस्तों जियो ने Indian manufacturers for example Lava वगैरह से दोस्तों भी अप्रोच किया था फोन्स बनाने के लिए, साथ में दोस्तों ऐसे में गूगल वगैरह के साथ में कोलैबोरेशन था। तो मतलब मल्टीपल चीजें चल रही है फिलहाल के लिए, और लगता है कि शायद बहुत जल्दी हम दोस्तों देखेंगे जियो की तरफ से एक फोन।
शायद वो बन जाएगा एक्चुअल में दुनिया का सबसे कम कीमत पे आने वाला 5G फ़ोन। अगर फ्री ही हो तो फिर क्या ही कहना। अगला उस अपडेट निकल के आता है Huawei P50 Pro को लेके। यहाँ दोस्तों कुछ रेंडर्स निकल के आ गए हैं सामने, जो हमको बताते हैं कि इसमें होने वाला है एक single punch hole style selfie camera. इसके अलावा दोस्तों यहाँ पे छोटा स्क्रीन दोस्तों बोलते हैं कि होगा, इसका स्क्रीन ज़्यादा बड़ा नहीं होगा। और बाकी लेट्स सी कि क्या रहती है पूरी कहानी Huawei P50 सीरीज़ की। मार्च अप्रैल के अकॉर्डिंग मतलब अराउंड टाइम होता है लॉन्च करने का Huawei का इन्हीं फोन्स का। अगला दोस्तों अपडेट निकल के आता है यहाँ पे Mi 10i को लेके, और यहाँ पे दोस्तों India में कंफर्म हो चुका है कि इसमें लगा होगा स्नैपड्रैगन 750G प्रोसेसर। बाकी दोस्तों 108 मेगापिक्सल कैमरा की तो बात हम कर ही रहे हैं, तो टेक्निकली ये Redmi Note 9 Pro 5G का ही एक रीब्रांडेड एडिशन है India में, बस उन्होंने नाम चेंज करके कर दिया है Mi 10i। और इससे मुझे लगता है कहीं ना कहीं कि शायद कीमत ज़्यादा होगी इस फोन की, थोड़ी सी थोड़ी सी, क्योंकि Redmi सीरीज़ में महंगा फ़ोन लॉन्च नहीं कर सकते हैं, Mi के नाम पे थोड़ा महंगा चल जाता है, और Mi 10 जो कि पचास पैंतालीस हज़ार का फ़ोन है तो उसी का आई निकाल के फिर शायद सोचेंगे कि 25 के अराउंड लॉन्च कर दें। वैसे 20 के अराउंड आना चाहिए, ऐसा मेरा मतलब you know एक आइडिया रहता है स्पेक्स वगैरह को देखते हुए और जिस हिसाब से बाकी प्राइसिंग उसको देखते हुए। लेट्स सी क्या होती है India में पूरी कहानी Mi 10i की। दोस्तों बस फिलहाल वीडियो में इतना ही। देखने के लिए आपको धन्यवाद। मुझे उम्मीद है कि आपको वीडियो पसंद आया होगा। अगर आपका कोई सा सुझाव हो तो आप नीचे कमेंट करना मत भूलिएगा। अगर आपने वीडियो को लाइक और Share नहीं किया है तो लाइक भी कर दीजिए, Share भी कर दीजिए और चैनल को Subscribe करना बिल्कुल ही मत भूलिएगा, क्योंकि मैं आपके लिए रोजाना ऐसी वीडियोज लेके आता रहता हूँ। तो फिलहाल वीडियो में इतना ही। जय हिंद, वंदे मातरम।